जैसा कि आपने थंबनेल के ऊपर देखा, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं अगेन HDFC के एक नए प्रोडक्ट के बारे में, जो आपको देता है H D F C easy E M I card का ऑप्शन। आप घर बैठे easy E M I card avail कर सकते हैं HDFC bank से, जिसमें कि एक लाख रुपए तक का लिमिट आपको बैंक प्रोवाइड करता है। जब भी आपको कोई प्रोडक्ट ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन बाई करना होता है, आप इस कार्ड को घर बैठे इस्तेमाल कर सकते हैं। और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो कि आगे वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। बस वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको कोई प्रोडक्ट बाई करना है, ईएमआई के ऊपर आपके पास पैसे नहीं है, या फिर अगर आप पूरा पेमेंट वन टाइम में नहीं करना चाहते हैं, तो ये कार्ड आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। बहुत ही कम और बहुत ही आसान तरीके से आपको इंस्टेंटली ये कार्ड मिल जाएगा। सो, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेंगे आप। दोस्तों, अगर आपको अचानक से पैसों की ज़रूरत पड़ जाए, सिंपली अपना फ़ोन उठाइए, गूगल पे जाइए और सर्च करिए आधार से लोन डॉट कॉम। सिर्फ आधार से लोन डॉट कॉम सर्च करना है आपको, वेबसाइट आपको दिख जाएगा। सिंपली इस वेबसाइट के ऊपर जाना है और यहाँ पे आपको कई एक ऐसे इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी जिनकी मदद से आप बिना किसी इनकम प्रूफ, बिना किसी सैलरी स्लिप, सिर्फ आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट के ऊपर इंस्टेंट लोन ले सकते हैं। यहाँ पे आपको कई अलग-अलग लोन डिटेल्स मिल जाती हैं, जैसे कि instant loan application, personal loan, credit card के बारे में, होम लोन के बारे में, बिजनेस लोन के बारे में। इवन अगर आप एक स्टूडेंट हैं फिर भी लोन ले सकते हैं। तो फटाफट जाइए, गूगल करिए आधार से लोन डॉट कॉम, इस वेबसाइट के ऊपर आइए और यहाँ पे आपके लिए डेली नया कुछ आपको देखने के लिए ज़रूर मिल जाएगा। अभी हाल ही में हमने HDFC के डेबिट कार्ड ईएमआई के बारे में जो है चर्चा करी थी, लेकिन आज की ये वीडियो इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे HDFC easy EMI card के बारे में। जैसे कि बाकी ईएमआई कार्ड्स आप इस्तेमाल करते हैं, उसी तरीके से आपको HDFC भी प्रोवाइड करता है easy emi card का ऑप्शन। आज के डेट में प्राइवेट बैंक की अगर बात करूँ तो HDFC का नाम बहुत ही बेस्ट तरीके से लिया जाता है, लिस्ट जो है बहुत ऊपर है इसका। तो HDFC easy EMI card के जरिए आप एक लाख रुपए तक का लोन आसानी से ले सकते हैं। लोन जब आप लेते हैं, यानी प्रोडक्ट जब बाई करते हैं easy emi card से, तो किसी भी तरीके का आपको डाउन पेमेंट नहीं करना होता है। साथ ही जब भी आप ट्रांजेक्शन करते हैं इस कार्ड की मदद से, तो आपको यहाँ पे ढेरों कैशबैक और रिडीम पॉइंट्स दिए जाते हैं, जिसमें कि आप परचेजिंग करते वक्त डिस्काउंट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। और साथ ही बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं। बहुत ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर आपको यहाँ पे लोन मिल जाता है। साथ ही अगर आपका रीपेमेंट समय पे होता है तो HDFC bank आपको कई अलग-अलग ऑफर्स भी प्रोवाइड करता है, जिसमें कि पर्सनल लोन, व्हीकल लोन। और देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो कि जीरो कॉस्ट ईएमआई के ऊपर मिल जाती है, यानी कि आपको उसके लिए कोई ब्याज नहीं देना होता है।
बहुत ही कम इंटरेस्ट रेट के ऊपर ये loan आपको मिल जाता है। अगर आप इस कार्ड से इस्तेमाल कर रहे हैं, भुगतान कर रहे हैं तो रीपेमेंट करने के बाद उससे बचे हुई लिमिट को अगेन इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि इस कार्ड को अगर आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सब्सक्रिप्शन फ़ी भी देना होता है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखते जाइए। तो यहाँ पे H D F C easy E M I card की मदद से आप एक लाख रुपए तक का loan ले सकते हैं और साथ में बहुत ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर यहाँ पे आपको प्रोडक्ट मिल जाता है। सबसे पहले तो आपकी एलिजिबिलिटी की अगर बात कर लूँ तो एलिजिबिलिटी आपके पास इनकम का सोर्स होना चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपके पास इनकम का सोर्स है और आप उस सोर्स को एज ए डॉक्यूमेंट्स दिखा सकते हैं, जैसे कि बैंक स्टेटमेंट या फिर सैलरी स्लिप या फिर आईटीआर, तो आप इस, अ, easy E M I card को आसानी से ले सकते हैं। आपकी उम्र कम से कम 21 ईयर होनी चाहिए। मैक्सिमम आप अगर 55 ईयर्स तक हैं तो ये easy E M I card आसानी से अवेल कर सकते हैं। सिविल स्कोर आपका ठीक होना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि आपका HDFC bank के अंदर अकाउंट होना चाहिए तभी आप इस कार्ड को अवेल कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स में मैं बता चुका हूँ, आईडी और एड्रेस प्रूफ के साथ आपको इनकम सोर्स के लिए कोई भी डॉक्यूमेंट वैलिडेशन के लिए देना होगा और किसी भी तरीके का गारंटी सिक्योरिटी वगैरह नहीं देना है आपको। यहाँ पे 500 प्लस जीएसटी आपको यहाँ पे पे करने होते हैं। ये 500 जीएसटी के एवज में आपको एक तरह से देखा जाए तो ये फ्री ही कार्ड है, क्योंकि यहाँ पे जो आपको welcome gift मिलता है उसे आप अगर रिडीम करते हैं तो उससे ज़्यादा का आपको गिफ्ट वाउचर्स या फिर परचेजिंग में आप उसे कन्वर्ट कर सकते हैं। इस कार्ड के जरिए आप अमेजोन, फ्लिपकार्ट, इसके साथ होटल बुकिंग या फिर फ्लाइट बुकिंग वगैरह अगर आप करते हैं तो बहुत परसेंट तक का कैशबैक रिसीव होता है और साथ में बहुत सारे अलग-अलग ऑफर्स भी इस कार्ड के ऊपर आपको दिखाई दे जाती हैं हमेशा। इसे आप ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों जगहों पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये भी ध्यान देना होगा कि अगर आप इस कार्ड को इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस कार्ड से आप कम से कम टेन थाउजेंड रुपीज़ तक का प्रोडक्ट बाई कर सकते हैं ईएमआई के ऊपर। उससे कम का प्रोडक्ट आप नहीं बाई कर सकते हैं, उससे ऊपर का आप प्रोडक्ट बाई कर सकते हैं लिमिट के अकॉर्डिंग। इसके अलावा बहुत सारी और भी फैसिलिटीज़ हैं, तो कंप्लीट डिटेल में पढ़ना है तो डायरेक्टली आप आधार से लोन डॉट कॉम के ऊपर जा सकते हैं और वहाँ पे आपको पूरी डिटेल में आपको देखने के लिए मिल जाएगी। डेट में अगर आपको कोई प्रोडक्ट बाई करना है तो आप कंज्यूमर ड्यूरेबल लोन का हेल्प ले सकते हैं, जो कि आज के डेट में जेन्युइन है। बहुत सारे ऐसे गैजेट्स हैं जो कि काफ़ी महंगे आते हैं, बजट से बाहर होते हैं और उसके लिए आपको ईएमआई कार्ड का ऑप्शन लेना रहता है। HDFC best option है आज के डेट में। अगर आप HDFC का कोई भी एक प्रोडक्ट प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं तो आपको उससे रिलेटेड कई सारे ऑफर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। सो ये था छोटा सा अपडेट आप सभी के लिए H D F C easy E M I card के बारे में। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आगे भी आप इसी तरीके की इंटरेस्टिंग अपडेट देख पाएँ।